अब हम बात करते हैं एक डिफरेंट तरह के स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट की। इसको हम कहते हैं क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट। क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट कई दफ़ा लोग इसको डिस्क्राइब करते हुए मुश्किल में आ जाते हैं, इनको मुश्किल लग रहा होता है कि ये क्या है। तो इसका एक पंच लाइन में लोगों को कहता हूँ कि अगर वो याद रखें तो ज़िंदगी बड़ी आसान होगी। ये कॉन्ट्रैक्ट्स होते नहीं, हो जाते हैं। ये जुमला जो है वो लोगों को काफ़ी फिल्मी फिल्मी सा लगता है और बड़ा रोमांचक सा लगता है। वो कहते हैं कि ये बड़ा ज़बरदस्त, बड़ी मज़ेदार सी बात है कि ये कॉन्ट्रैक्ट होते नहीं, हो जाते हैं। ये जुमला जहन में रहेगा तो आपको एक्चुअल सेंस समझ आएगी क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट की। यानी ये वो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जिसमें कॉन्ट्रैक्ट की टर्म्स पूरी नहीं हो रही, ये वो अरेंजमेंट हैं जिसमें एसेंशियल्स पूरे नहीं हो रहे, ये वो मामलात हैं जो कॉन्ट्रैक्ट की शर्तों पे उतरता ही नहीं, ये कॉन्ट्रैक्ट है ही नहीं बट हो जाता है। ये कॉन्ट्रैक्ट है नहीं लेकिन खुद ब खुद कॉन्ट्रैक्ट बन जाते हैं। कानून ये कहता है कि नहीं भाई नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए, ये अरेंजमेंट को हम कानून का नाम दे रहे हैं और वो अरेंजमेंट ऑटोमेटिकली कानून की शक्ल इख्तियार कर लेता है, खुद ब खुद कानून की शक्ल इख्तियार कर लेता है। तो टेक्निकली हम कहते हैं कि ये कॉन्ट्रैक्ट एक्चुअल में होते नहीं, ये खुद ब खुद हो जाते हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट बन जाते हैं। अगर हम इसकी डिस्क्रिप्शन देखें, किताब के मुताबिक हम देखें तो किताब ने कहा quasi contract is an obligation imposed by law. Law ने एक ऑब्लिगेशन इम्पोज की है, एक सिचुएशन बताई है जी, वहां पे आउट हो गया सब, ओके डन। क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट ने एक ऑब्लिगेशन इम्पोज की है। बेसिकली क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट लॉ की तरफ से नाफिज किए गए कॉन्ट्रैक्ट हैं। जब लॉ को लगता है कि पार्टीज के दरमियान में एग्रीमेंट नहीं है लेकिन बराबरी ज़रूरी है, इक्विटी ज़रूरी है, मसावात ज़रूरी है, किसी को नाइंसाफ़ी से बचाने के लिए वो खुद ब खुद कॉन्ट्रैक्ट बना देते हैं। ये ऐसे ही है जैसे हम कहेंगे कि एक बंदे ने एक माइनर बच्चे का ख्याल किया, उसको ज़िंदा रखने के लिए ज़रूरियात ज़िंदगी सप्लाई की, और कल को जब वो कहे मुझे पैसे चाहिए इसके, तो हम कहें ना भाई ना, माइनर के साथ तो कॉन्ट्रैक्ट हो ही नहीं सकता। तो ये ज़्यादती है उस बंदे के साथ जिसने अच्छी नीयत से काम किया। तो लॉ को जब ये नज़र आता है कि कहीं किसी एक बंदे के साथ अरेंजमेंट की वजह से नाइंसाफ़ी हो रही है, तो ऑटोमेटिकली लॉ उन, उस अरेंजमेंट को जिसमें नाइंसाफ़ी एक के साथ हो रही है, लॉ का दर्जा दे देता है। तो ये एक सब्सटीट्यूट है। हम ये कहते हैं क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट एक्चुअल कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, ये एक लीगल सब्सटीट्यूट है जिसका मकसद है पार्टीज के दरमियान इक्विटी को बरकरार रखना। इसको कंस्ट्रक्टिव कॉन्ट्रैक्ट भी कहते हैं। तो क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हैं जो होते नहीं, हो जाते हैं। ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट खुद ब खुद हो जाते हैं। ये जुमला याद रहेगा तो हमेशा कॉन्ट्रैक्ट्स को समझाना आपके लिए ईजी होगा। जब क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट की हम बात करें तो हम चंद एग्जांपल्स की बात करते हैं। पांच एग्जांपल्स हमारे सिलेबस में क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड। ये एग्जांपल हमने इससे पहले पढ़ी हुई है, सप्लाई ऑफ नेसेसिटीज। माइनर हो या अनसाउंड माइंड हो, अगर उसको किसी ने ज़रूरियात ज़िंदगी सप्लाई किया तो ऑटोमेटिकली लॉ कहता है कि तुम्हारा और इस बंदे की प्रॉपर्टी के दरमियान एक कॉन्ट्रैक्ट हो गया। भाई माइनर कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता, अनसाउंड कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता, लेकिन उसकी प्रॉपर्टी पे तुम्हारा हक है, तुम उसकी प्रॉपर्टी में से उतना ले सकते हो जितना ज़रूरियात के लिए दिया गया।
जैसे मैंने पहले भी कहा था कि अगर आपने उस बच्चे को आईफोन दिला दिया तो ये ज़रूरियात में काउंट नहीं होगा। उसको अशियाए ज़रूरत, उसको ज़िंदा रहने के लिए नेसेसिटीज़ जो सप्लाई की हैं, उसकी आपको रीइंबर्समेंट हो जाएगी। एक सिनेरियो भी आया हुआ था कि एक बंदे ने एक माइनर को एक जैकेट दी जो कि पंद्रह सौ में भी मिल जाती है, लेकिन उसने उसको दो हज़ार की दी या दो हज़ार की दिलवाई। तो कानून ये कहता है कि पंद्रह सौ की रीइंबर्समेंट मिलेगी। वो चीज़ जो मार्केट में पंद्रह सौ की मिल रही है तो नेसेसिटी पंद्रह सौ की थी, ये दो हज़ार या ऊपर पाँच सौ रुपये बिला वजह खर्चे गए। तो supply of necessary one of the example, इसमें कॉन्ट्रैक्ट के दरमियान, लेकिन लॉ ने कहा कि ये कॉन्ट्रैक्ट खुद ब खुद हो जाएगा। Then finder of goods, एक बंदे को दूसरे की चीज़ें पड़ी हुई मिली। मैं इसमें नॉर्मली एग्जांपल देता हूँ कि अगर आपको ज़मीन पे एक बटवा पड़ा हुआ मिला, आपने खोल के देखा तो पता लगा कि वो रावलपिंडी के किसी बंदे का है, उस पर एड्रेस आ रहा था, अंदर पैसे भी रखे हुए थे अच्छे खासे। आपने जनाब वो बटवा उठाया, आप एक अच्छे आदमी थे, आपने जनाब डेवो बुक करवाई, वहाँ पहुँचे, वहाँ जाके रिक्शा करवाया और उस बंदे के घर तक पहुँचे। वापसी भी, भी आपने रिक्शा कराने और डेवो करानी है, आप पूरा दिन भी स्पेंड कर रहे हैं, लेकिन आप अच्छाई की कॉज में काम कर रहे हैं। आपने उस बंदे का बेल बजाई, वो बंदा बाहर आया, आपने कहा जी बटवा आपका है, उसने कहा जी बहुत बहुत शुक्रिया, कहाँ मिला? आपने कहा जी मुझे लाहौर मिला। अच्छा, फिर वहाँ से कैसे आए? उसने कहा जी मैं डेवो करा के आया और उसके बाद मैं रिक्शा करा के आपके घर तक पहुँचा, खर्चा करना पड़ा यहाँ तक आने के लिए, तो मैंने सोचा मैं आप तक पहुँचा दूँ, आपकी कीमती चीज़ है, आपको नुकसान ना हो जाए। उस बंदे ने कहा बहुत बहुत शुक्रिया, आप जैसे नेक फरिश्ता लोग कहाँ मिलते हैं आज की दौर में, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हो सके तो दुआओं में याद रखिएगा। और ये कह के दरवाज़ा बंद करके बटवा लेके चला गया। अब बंदे को समझ ही नहीं आई कि ये क्या हुआ भाई, मैंने इतनी मेहनत की है यार, कम से कम मतलब मतलब डेवो का ही किराया दे देते कि मतलब जो आने जाने का किया है तुम्हारे लिए किया है, एक शुक्रिया बोल के तो तुमने तो साइड पे दोबारा बेल बजाई। उसने कहा जी वो आप तक चीज़ पहुंचाने के लिए मुझे कुछ खर्चा करना पड़ा है, तो कम से कम वो तो दे दें। उसने कहा जी मैंने कब कहा था कि मेरा बटवा मुझे ला के दो। There was no offer, there was no acceptance, there was no consideration, कुछ भी नहीं था। वो कहेगा था नहीं तो हो गया। अब वो अदालत के पास जाएगा, कहेगा ये हुआ है, अदालत कहेगी अच्छा नाइंसाफ़ी हुई है। हम कह देते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट है तुम दो के दरमियान, एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें वो बंदा पाबंद है तुम्हें तुम्हारा खर्चा देने का। ये तो हो गया अगर वहां पहुंचे। वहां पहुंचने से पहले जब ऐसे बटवा पड़ा हुआ मिला था उस वक्त तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं क्रिएट हुआ था। चूंकि किसी और का बटवा पड़ा हुआ मिला है तो एक बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें हम कहते हैं कि एक बंदे के पास दूसरे की चीज़ें अमानत के तौर पर रखी हो तो उसने क्या करना है। तो अगर आपको किसी की गुम हुई चीज़ें मिलें तो आप ऑटोमेटिकली उसके अमानतदार बन जाएंगे और लॉ खुद ब खुद कहेगा कि कॉन्ट्रैक्ट है, आप उसके अमीन हैं, आपके आपका फ़र्ज़ है कि आप उस बंदे तक चीज़ पहुंचाएं। तो पहले आपका फ़र्ज़ है आप चीज़ें पहुंचाएं, फिर उसका फ़र्ज़ है कि वो आपको खर्चा पानी दे उसका। तो हमने ये कहा कि क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, लेकिन ये खुद ब खुद बन जाते हैं।
इसी तरह से थर्ड एग्जांपल आती है पेमेंट बाय मिस्टेक और अंडर कोर्शन। ए ने बी को अमाउंट ट्रेवल कर, ट्रांसफ़र करनी थी, उसने एक लाख रुपए ट्रांसफ़र करने थे। उसने बी का अकाउंट नंबर डाला double one zero six seven nine one two two, डालना थ्री था, डल टू गया। जानी अमाउंट बी को थी, चली गई सी को। सी तो वैसे ही चलाक है, सी फॉर चलाक, तो सी तक अमाउंट चली गई, सी तो नहीं वापस करेगा। ए जाके सी से कहेगा किबला आपके पास गलती से मेरे पैसे आ गए। उसने कहा जी मैंने अल्लाह की ज़मीन से पड़े हुए उठा लिए, मतलब मैं तो बड़ा शुक्र करके अपने पास रख लिए, मैं वापस नहीं करूँगा, मैंने तो नहीं कहा था पैसे देने का, जो अल्लाह की तरफ से आ गए वो मेरे हुए। तो अब ये अदालत अगर जाएगा ए, तो अदालत इस चीज़ को तय करेगी कि ए और सी के दरमियान भले कोई अरेंजमेंट नहीं था, लेकिन चूंकि बाय मिस्टेक एक पेमेंट वहाँ गई है तो automatically there is an arrangement between A and C, जिसमें सी is also bound कि वो या तो लाख रुपए की चीज़ें दे या लाख रुपया वापस करे। तो in the absence of any contract between the party, law कह देता है कि खुद ब खुद कॉन्ट्रैक्ट बन गया। ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को हम कहते हैं क्वासी कॉन्ट्रैक्ट। तो अगर अंडर मिस्टेक हो, अगर अंडर कोर्शन हो, गन पॉइंट पे एक बंदे ने दूसरे से पैसे लिए और चला गया, बाद में आपको बंदा मिला, आप उसे अदालत ले गए, तो अदालत में अगर आप कहते हैं कि इस बंदे ने बज़ोर ताकत मेरे से पैसे लिए हैं, तो अदालत उस बंदे को बाउंड करेगी कि वापस करो, हालांकि कोई अरेंजमेंट नहीं था दोनों के दरमियान पैसे की वापसी का। जब उसने गन पॉइंट पे आपसे पैसे लिए तो कोई वादा नहीं करके गया था कि पैसे मैं तुम्हें किसी दिन वापस भी करूंगा, बट अदालत कहेगी कि बाय मिस्टेक या बाय कोर्शन अगर एक बंदे की पेमेंट दूसरे तक चली जाती है तो बाय लॉ खुद ब खुद वो बंदा बाउंड है इसको वापस करने का। तो हम ये देख रहे हैं कि वो सिचुएशन जहां लॉ खुद ब खुद आपको कह देता है कि आप इसको करें। Then हम कहते हैं person enjoying benefit of non gratuitous act या गुड्स। ग्रेटिशियस या ग्राटोशस, अलग अलग इसकी प्रोनाउंसिएशन है। इसका मतलब होता है अच्छाई, मेहरबानी, नेक दिली, नॉन कमर्शियल चीज़। तो अगर आप किसी पे मेहरबान हो तो वो एक दोस्ती यारी होती है, लेकिन अगर आप मेहरबान ना हो तो इसे हम कहेंगे नॉन ग्रेटिशियस। अगर आप किसी पे मेहरबान नहीं है लेकिन फिर भी उसको आपको बेनिफिट मिल गया, फॉर एग्जाम्पल आपने घर में अपने ख़त्म करवाया, आपने अपने घर में कोई न्याज दिलवाई, आपने अपने घर में कोई फातिहा वगैरह की और आपके पास मुख्तलिफ खाने पड़े हुए थे, आपने बिरयानी के ऊपर भी, बल्कि मैं ऐसे कहता हूँ कि जब हम लाहौर में बात कर रहे हैं तो ये बिरयानी होनी चाहिए। आपने जनाब बिरयानी बनाई और आपने साथ वालों के घर जाके कहा कि ये लें जी बिरयानी हमने इस पे न्याज करवाई है, उन्होंने बिरयानी ली और खा ली, क्योंकि आप उनको दे के, क्या आप बिरयानी बेचने गए थे? नहीं, आप तो उन्हें बिरयानी देने गए थे, मेहरबानी, ग्रेटिशियस एक्ट। अब अगर चार दिन बाद आप अदालत में उन्हें ले जाएं कि हमारी बिरयानी खा गए, तो वो कहेंगे हमने बिरयानी नहीं खाई, हमने बिरयानी खाई है। बिरयानी तो खाई नहीं है, वो तो लाहौरी हैं, वो भी खाते हुए बिरयानी खा रहे थे, खा रहे थे। तो हुआ ये कि ये मेहरबानी वाला एक्ट था, इसमें कोई क्लेम नहीं। लेकिन अगर आपका इरादा मेहरबानी का ना होता, इसकी मैं एग्जांपल ऐसे देता हूँ, जैसे ए ने पिज़्ज़ा हट कॉल की और उनसे कहा जी आपने हमें ये ऑर्डर डिलीवर करना है और आपकी जो बैंक की वेबसाइट है उस पर मैंने पेमेंट वगैरह कर दी है। पिज़्ज़ा हट वालों ने कहा ठीक है जी हम ऑर्डर डिलीवर करते हैं। ऑर्डर ए के बजाय बी के घर आ गया, साथ वाला घर था बी का। बी ने दरवाज़ा खोला, सामने पिज़्ज़ा हट वाले थे, उन्होंने कहा जी आपका पिज़्ज़ा आया है। बी ने कहा मेरा पिज़्ज़ा? उन्होंने कहा हाँ वो जिसकी आपने एडवांस पेमेंट कर दी थी। उसने कहा हाँ एडवांस पेमेंट हो गई थी ना, हाँ मेरा ही तो है पिज़्ज़ा। पिज़्ज़ा लिया, खा गया। या पिज़्ज़ा, पिज़्ज़े में मुख्तलिफ पीस होते हैं, दो पीस उठाए खा गया। ए को पता लगा कि मेरा पिज़्ज़ा तो रास्ते में गवाच गया। ए ढूंढते ढूंढते पहुंचा, वहां कॉल की तो पता लगा कि गलत घर डिलीवर हो गया। उस घर पहुंचा, नॉक किया, कहा जी मेरा पिज़्ज़ा आप तक आया है। उसने कहा बहुत शुक्रिया, आप जैसे हमसाए सबको अल्लाह दे। अब यहाँ आपकी नीयत वो नहीं थी जो पहले बिरयानी देते हुए थी, उस वक्त तो आपने इरादतन नेकी की थी। अब जब इरादतन नेकी नहीं की और दूसरा फिर भी फ्री हो जाए, अब आपका हक है कि वो आपका पिज़्ज़ा या तो पूरा का पूरा वापस करे। अगर आप कहते हैं जी ठंडा पिज़्ज़ा तो अब बेकार हो गया, मुझे पूरा पिज़्ज़ा, या अगर आप ठंडे पे भी मुतमईन है कि यार इस वक्त पिज़्ज़े की वर्थ है, तो कम से कम दो पीस, दो बुरकियाँ, बुरकियाँ तो लुकमे को कहते हैं, दो फाड़ियाँ, वो जो दो उसके वो पता नहीं, मैं पंजाबी बोलने की कोशिश कर रहा था, पंजाबी में क्या कहेंगे उस स्लाइस को? फाड़ी ही नहीं कहेंगे, स्लैब तो फिर स्लैश, हाँ ये सही है। तो जो पीछे के दो स्लैश खा गया ना वो, अब वो दो स्लैश आपने उससे कहने के भाई ए दो स्लैश मैनू वापस चाहिए, या ये दो स्लाइस के इक्वल पैसे। तो टेक्निकली हुआ क्या है, नॉन ग्रेटिशियस एक्ट हुआ है, आपने अच्छाई नहीं सोची थी बट गलत फहमी में किसी के साथ अच्छाई हो गई। तो अब आप उसे जाके कहेंगे भाई मेरा इरादा नहीं था, गलती से ऐसा हुआ है, मुझे ये पैसे वापस करो। बिरयानी में आपने ऐसा नहीं किया था, आपने इरादतन भेजी थी। अब आप वहां ऐसा करते तो गलत होता, लेकिन यहाँ इरादतन नहीं भेजी थी, तो इसलिए हम कहेंगे ये नॉन ग्रेटिशियस एक्ट है, इसमें आपका इरादा कोई मेहरबानी का नहीं था, किसी को बेनिफिट हो गया। तो अगर आपकी वजह से किसी को गलती से बेनिफिट हो जाए और वो बेनिफिट ले भी ले, तो फिर आप उससे रिकवर कर सकते हैं उतना बेनिफिट जितना उसने लिया, सारा नहीं, जितना उसने बेनिफिट लिया उतना। ये चौथी एग्जाम्पल है। तो इसमें थिंग लॉफुली डिलीवर हुई हो वहाँ, जिस बंदे से ये हरकत सरगजद हुई हो उसका इरादा ऐसा ना हो कि मेहरबानी उसकी नीयत है, और the person for whom the act is done must have enjoyed the benefit, और उसने वो एंजॉय भी कर लिया हो, वो दो स्लैश खा भी गया हो, तो ये बेसिकली ऑटोमेटिकली कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा कि वो आपको वापस देने का पाबंद होगा। पांचवी एग्जांपल है payment by interested person. Law ये कहता है कि अगर एक बंदे का किसी पेमेंट में मफाद हो, आपको याद होगा हमने कहा था एजेंसी में भी कभी-कभी इंटरेस्ट होता है, पेमेंट बाय इंटरेस्टेड पर्सन, इसकी एग्जांपल ऐसी है कि एक बंदा एक घर में रह रहा है, एक किराएदार, मालिक मकान ने बड़े अरसे से टैक्स जमा नहीं कराया उस घर का, गवर्नमेंट ने नोटिस दिया किराएदार को, मालिक मकान उस घर में नहीं रहता, उस घर में रहता है किराएदार, मालिक मकान कहीं और अपने किसी और घर में रहता है। किराएदार को नोटिस आया गवर्नमेंट की तरफ से, उन्होंने कहा अगर इस घर का टैक्स पे नहीं हुआ हम घर के तमाम मकीनों को निकाल देंगे। और घर के मकीन कौन है? किराएदार। उसने देखा टैक्स ड्यू बनता था, गवर्नमेंट की वेबसाइट पे चेक किया, वाकई ही में टैक्स था, मतलब किसी ने शरारत नहीं की थी, जेन्युइनली वो एक टैक्स था जो पे करना था। किराएदार ने अपने घर को बचाने के लिए, अपने वाल, अपने घर वालों को बेइज्जती से बचाने के लिए वो टैक्स उठा के गवर्नमेंट को जमा करा दिया। फिर किराएदार गया मालिक मकान के पास, उसने कहा जी मुझे पैसे दें, तो उसने जवाब में क्या कहा, केड़े पैसे? उन्होंने कहा वो वाले पैसे जो मैंने आपकी जगह जमा कराए हैं। मालिक मकान कहेगा तुमने मुझे ऑफर दी थी, क्या मैंने एक्सेप्टेंस दी थी, क्या कोई कंसिडरेशन थी, क्या कोई और असेंशियल पूरा था, मैं क्यों दूं, क्या तुम्हारे मेरे दरमियान कॉन्ट्रैक्ट था? उसने कहा था नहीं, हो गया। ये कॉन्ट्रैक्ट होते नहीं, हो जाते हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, लेकिन लॉ ये कहता है कि अगर एक शख्स ने, एक ऐसा शख्स जिसका किसी पेमेंट में इंटरेस्ट है, उसने दूसरे के बिहाफ पे कोई पेमेंट कर दी, वो एक लीगल पेमेंट थी, जेन्युइन पेमेंट थी, वो वाजिब थी पेमेंट करना, इसने कर दी, तो अब ये हक रखता है उस बंदे से जिसके ज़िम्मे थी ये पेमेंट, उससे रिकवर करे। अब किराएदार हक बजानिब है कि वो मालिक मकान से कहे कि मुझे आप पैसे दें। Payment made should be bona fide for the protection one interest, एक जेन्युइन पेमेंट हो अपना इंटरेस्ट बचाने के लिए, बोनाफाइड मतलब genuine. Payment should not be voluntary one, रजाकाराना ना हो, ऐसा ना हो कि जी मैंने सोचा अच्छाई में चले आपका टैक्स दे दूं, नहीं, इस इरादे से नहीं दिया, इस इरादे से दिया कि मुझे वापस मिलेंगे। और the payment must be such as the other party was bound by law, ऐसी पेमेंट थी जो वो बाउंड था, अगर वो उसका टैक्स नहीं बनता था, वहीं किसी ने शरारत की थी और आपने जाके टैक्स जमा करा दिया, तो वो नहीं रिकवर होगा। जेन्युइन पेमेंट बनती थी, आपने प्रॉपर तरीके से दी और इरादे से दी कि आपको वापस मिलनी है, तो ऑटोमेटिकली वो बंदा जिसने अपने इंटरेस्ट को बचाने के लिए पेमेंट की का हक बन जाएगा दूसरे बंदे से पैसे लेने का। तो ये क्वासाई कॉन्ट्रैक्ट में पांच एग्जांपल्स हम लोगों ने देखी कि पांच केसेस में खुद ब खुद कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है, कुछ और केसेस में भी बन जाता है नेसेसिटी वगैरह में, लेकिन यहाँ किताब ने हमें पांच एग्जांपल्स दी।